जय बोलो देवादिदेव एक हजार आठ श्री भगवान महावीर स्वामी की अहिंसा परमो धर्म की परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की।
जय जय जय। जय जय जय। जय जय जय। परम पूज्य एक सौ आठ महामुनि श्री Praman Sagar ji Virat Sagar ji महाराज की जय जय जय।
एक युवक अपने गांव से दूसरे गांव की ओर जा रहा था। रास्ते में भयानक जंगल मिला। बांस का बीहड़ जंगल था। अचानक उसे कुछ आवाज़ सुनाई पड़ी। देखा बांस के पेड़ एक दूसरे से टकरा रहे थे। उनकी टकराव से रगड़ उत्पन्न हो रही थी। आवाज़ तेज थी। इसी टकराव को देखते देखते वो आगे गया। थोड़ी देर बाद वहाँ भीषण आग लग गई। वो कांप उठा। आपस में टकराव हुआ और आग लग गई। वो कुछ समझ नहीं पाया। आगे बढ़ा, गांव के निकट पहुंचा। गांव के निकट पहुंचते ही उसे फिर एक आवाज़ सुनाई पड़ी, लेकिन अब की बार ये आवाज़ किसी जंगल से नहीं, एक घर से आ रही थी। वो घबरा उठा, क्या मामला है? अभी एक आवाज़ आई तो आग लगी, ये आवाज़ घर से आ रही है, यहाँ तो आग नहीं लगेगी। वो घबरा कर सीधे आग की ओर बढ़ा, घर की ओर बढ़ा और जैसे ही वो घर के निकट पहुंचा, देखा एक महिला मथानी से दही का मंथन कर रही थी। उसने कहा, अम्मा रुको, ये गड़बड़ है। क्या बात है? अम्मा रुको, ये गड़बड़ है, अभी यहाँ आग लगेगी। अभी मैंने एक आवाज देखी, वहां आग थी। मां ने कहा, बेटा वो जंगल की आवाज़ थी, ये घर की आवाज़ है। उस आवाज़ में भले आग लग गई, यहाँ आग नहीं नवनीत निकलेगा। बोले माँ कैसे? बोले बहुत अंतर है। जंगल में बांस के पेड़ आपस में टकरा रहे थे और वो जब टकरा रहे थे तो उनकी टकराव के परिणाम स्वरूप वहाँ आग लगी। टकराव के कारण वहाँ आग लगी, लेकिन यहाँ टकराव नहीं, मंथन है। टक्कर कब होती है? जब दो पेड़ आपस में रगड़ते हैं। जब दो पेड़ आपस में रगड़ते हैं तो टक्कर उत्पन्न होती है और टक्कर होने से आग होती है। लेकिन जब मंथन की क्रिया होती है तो वहाँ टकराव नहीं होता, वहाँ एडजस्टमेंट होता है। दोनों एक रस्सी को खींचा जाता है तो दूसरे को ढील दी जाती है। तो जहाँ एक दूसरे के साथ समझौता होता है, सामंजस्य होता है, वहाँ नवनीत निकलता है और जहाँ टकराव होता है वहाँ संघर्ष होता है। आज बात मैं आप सबसे उसी की करने जा रहा हूँ। आज बात ट की है। ट यानी टकराव, और टकराव का परिणाम आग है। अपने जीवन में झांक करके देखो कि मेरा जीवन किस तरीके का है, कि मैं टकराव को महत्व देता हूं या सामंजस्य और समझौते को। टकराना बहुत सामान्य सी बात है, कोई भी कभी भी टकरा जाता है किसी से, कई तरह की स्थिति होती है। टकराना एक क्रिया है, लेकिन टक्कर लेना, टक्कर देना और टकरा जाना, ये अलग-अलग क्रिया होती है। आप किसी के साथ क्या करते हैं? जब हमारे संबंधों की बात आती है तो हमारे संबंधों में टकराव होता है या ठहराव रहता है, सामंजस्य होता है। ये टकराव आखिर आता क्यों है? टकराव आखिर आता क्यों है और कब आता है? एक घटना होती है, दो वस्तु आपस में टकरा जाए, अंधेरे में चल रहे हैं, दुर्घटनावश दो व्यक्ति टकरा जाए, दो गाड़ी टकरा जाए, ये एक संयोग है।
इस टक्कर से कोई ज़्यादा खतरा नहीं होता, क्योंकि ये टक्कर क्वचित और कदाचित को होता है। इसमें लोग टकराते हैं एक दूसरे के साथ, आहत होते हैं, घायल होते हैं, आघात पहुंचता है, लेकिन फिर भी उसका निदान है, लोग उसकी चिकित्सा करा करके अपने आप में ठीक हो जाते हैं। तन की टक्कर से उतना खतरा नहीं होता, लेकिन जब दो व्यक्तियों का मन टकराता है तो बड़ा भयानक होता है। आपने कभी सोचा तन कब टकराता है और मन कब टकराता है? कभी सोचा तन कब टकराता है? जब हम एक दूसरे को देख नहीं पाते, थोड़ी सी असावधानी होती है, तन टकरा जाता है। और जैसे ही किसी का किसी से तन टकराता है, आप तुरंत एक्सक्यूज करते हैं, अपनी तरफ से क्षमा मांगते हैं, भाई साहब माफ करना, हमें दिखा नहीं। जब मनुष्य को दिखता नहीं तब तन टकराता है, और मन जब मनुष्य को सूझता नहीं तब मन टकराता है। दिखने में और सूझने में क्या अंतर है? दिखता नहीं यानी आंखों से नहीं दिखता, और सूझता नहीं जब मनुष्य का विवेक होता है, जब उसकी समझ खत्म होती है, वो अपने अहंकार को प्रमुखता दे देता है। और मनुष्य जब जब अपने अहंकार को प्रमुखता देता है वो अकड़ता है, और जो जो अकड़ता है सब उखड़ते हैं। अकड़ने वाले को एक दिन उखड़ना पड़ता है, वहां टकराव आता है, लोग टक्कर लेते हैं। दूसरों की बात का सहन न करना, दूसरे की बात सहन न होना मन में टक्कर पैदा करता है। लोग एक दूसरे से टकराते हैं, टक्कर मोल लेते हैं, और फिर एक दूसरे के साथ वाद विवाद चलना शुरू हो जाता है, प्रतिवाद शुरू हो जाता है, प्रतिरोध शुरू हो जाता है, आपस में खींचातानी सी मच जाती है। है? आप अपने मन से पूछिए, आपके जीवन में कभी किसी से कोई टक्कर हुई? हाँ? अनुभव करो, कभी किसी से टकराव? महाराज कभी? आप तो ये पूछो कब नहीं हुई, आप तो ये पूछो कब नहीं हुई। छोटी छोटी बातों में लोग टकराते हैं। बंधुओं, मैं आज आपको टकराव टालने की बात कहूंगा, टकराव टालने की बात कहूंगा, और बड़े आसानी से टाल सकते हैं यदि आपकी सोच थोड़ी ठीक हो जाए।
सबसे पहले शुरुआत करो, हम टक्कर नहीं लेंगे। किनसे? तो स्वजनों से टक्कर नहीं लेंगे। पहला किससे? अपने स्वजनों से कोई टकराव की बात नहीं करेंगे। महाराज सबसे ज्यादा टकराव तो उन्हीं से होता है। अरे जिनके बीच हमें रहना है, जिनके साथ हमें जीना है, जिनके साथ हमें बसना है, जिनके साथ हमें रहना है, 24 घंटे जिनके साथ रहते हैं, उनसे टकरा करके क्या पाओगे? हा? क्या होता है? होता है पति पत्नी के मध्य टकराव, पिता पुत्र के मध्य टकराव, सास बहू के मध्य टकराव, भाई भाई के बीच टकराव, अड़ोसी पड़ोसी के बीच टकराव, सब आपस में एक दूसरे से टकराते ही रहते हैं, है ना? नतीजा क्या निकलता है? अशांति। ये रोज का अनुभव है। जब भी कहीं टकराव होती है तो अशांति ही आती है। ये टकराव लाता कौन है? हमारे अंदर का ईगो। ईगो, समझ गए? टकराव यानी एक प्रकार की चोट। चोट मन को घायल करती है। वो चोट कैसे है? हमारा अहंकार जितना पुष्ट होता है, मनुष्य का चित्त उतना ज़्यादा क्षुब्ध होता है। उसके मन में उतना ही टकराव का अभाव होता है, वह खुद टकराव लेता है और लोगों के साथ टकराता है। छोटी छोटी बातों में वो एडजस्ट हो ही नहीं सकता। संत कहते अपनी सोच को थोड़ा ठीक बनाओ, स्वभाव को लचीला बनाओ। कहीं कोई तुमसे टकरा भी जाए धोखे से तो वो चोटिल ना हो, इस प्रकार की बात करो। देखो, आप किसी ठोस वस्तु से टकराओगे तो चोट लगेगा, लेकिन स्पंज से टकराओगे तो हाँ नहीं होगा ना। मन को स्पंजी बनाओ कि कोई तुमसे अगर टकराए भी तो उसको चोट ना लगे, और तुम्हें तो किसी से टकराना ही नहीं है। उसके लिए क्या करना है? अपने हृदय में सरलता को प्रकट करना है, अपने अहंकार को खत्म करना है। अहंकार को विगलित कीजिए। छोटी छोटी बातों में लोग आपस में खींचातानी करते रहते हैं। पति पत्नी में भी अनबन होती है, सबसे ज़्यादा अनबन होती है। मुझसे किसी ने कहा, महाराज पति पत्नी क्यों बनते, एक दूसरे के साथ क्यों बनते, पता है? हमने बोला, भैया मेरे को तो कोई, मेरा कोई अनुभव नहीं, तू ही बता। पति पत्नी एक दूसरे के साथ क्यों बनते हैं, पति पत्नी का नाता एक दूसरे के साथ क्यों जुड़ता? मैंने कहा मेरा अनुभव नहीं, तू ही बता। बोला सात जन्म का बैर भुनाने के लिए।
हमने कहा भैया ये तेरा अनुभव होगा, लेकिन बात सही है, जो साथ रहता उन्हीं के साथ खटपट होती है। पर बंधुओं, खटपट भी दो प्रकार की होती है। टकराव से आवाज उत्पन्न होती है, लेकिन एक टकराव है जो टंकार है। दो बर्तन आपस में टकराते हैं, टंग की आवाज होती है, क्या है? टंकार है। लेकिन वही बर्तन यदि लयबद्ध हो जाए तो झंकार है। क्या है? संत कहते हैं अगर टकराना ही है टकराओ, बर्तन होंगे, आवाज होगी, लेकिन आपस में इंटरनल एडजस्टमेंट ऐसा होना चाहिए जो एक लय उत्पन्न कर दे, वो टंकार में भी झंकार प्रकट हो जाए। वो तब होगा जब तुम्हारी आपसी समझ स्पष्ट होगी। समझ सही होनी चाहिए, और जिस मनुष्य की समझ सही होती है वो सारी परिस्थितियों के अनुरूप अपना व्यवहार करता है। वो कभी किसी के साथ खींचातानी का काम नहीं करता। तो बात बात में टकराने वालों की हालत बड़ी खराब होती है। मैं दो घटना आप सबको सुना रहा हूँ। जो टकराते हैं उनकी दशा क्या होती है, और जो समझौता अपनाते हैं उनकी जगह क्या होती है, दशा क्या होती है। विवाह हुआ, नौ दंपति थे, दोनों पढ़े लिखे थे और दोनों मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करने वाले थे। स्थिति ये थी कि दोनों हम किसी से कम नहीं, विचारधारा दोनों की बिल्कुल उल्टी, एक पूरब एक पश्चिम। विवाह तो हो गया, लोगों ने आपस में देख समझ करके किया, और सबसे बड़ी बात दोनों का चुनाव खुद का था, आपसी सहमति से दोनों ने विवाह किया और दोनों के विवाह तो हो गए, पर विचारधारा के इस अंतर ने दोनों को दो दिशा में ले लिया, एक पूरब है एक पश्चिम। कुछ भी बात हो तो ये मैं नहीं कर सकती, वो कहता है ये मैं नहीं कर सकता, तुमको ये करना होगा, वो कहती तुम्हें ये करना होगा। छोटी छोटी बातों में दोनों के मध्य रोज तकरार हो, खींचातानी मचना शुरू हो गई। सारी जिंदगी एक दूसरे के साथ जीने मरने का संकल्प लेने वाले लोग साल भर में एक दूसरे से डाइवोर्स की बात करने लगे। रोज तू तू मैं मैं हो तो क्या होगा। साल भर में एक दूसरे के साथ डाइवोर्स की बात करना शुरू कर दिए। मामला फैमिली कोर्ट में गया। उस जज ने जो उन दोनों को समझाया, उन्होंने मुझे बताया, बोला महाराज जी जब मेरे पास ये केस आया मैंने देखा इस केस में कुछ नहीं है, दोनों की केवल नासमझी है और उस नासमझी के परिणाम स्वरूप दोनों यहाँ आ रहे हैं। और मुश्किल यह है, पहले संयुक्त परिवार होता था तो पति पत्नी के मध्य कुछ खटपट हो, बेटा बहू लड़े तो माँ बाप समझा देते थे। अब दोनों अकेले रह रहे हैं, अलग रह रहे हैं, वहाँ कोई समझाने वाला भी नहीं है। वहाँ समझाने वाला नहीं आता, तीसरा दोस्त आता सुलगाने वाला। समझाने वाले नहीं, सुलगाने ही वाले आएँगे, हवा देंगे और मामला उल्टा हो जाएगा, आप क्या करें? बोला महाराज जी, मैंने मामले की जटिलता को समझा और मैंने उनसे एक ही बात कहा कि भाई, पहले तुम दो दोस्त थे, अब तुम दोनों पति पत्नी बन गए हो। दोस्ती का नाता अलग होता है और पति पत्नी का रिश्ता कुछ अलग होता है। अगर तुम लोग इस तरीके से जियोगे तो जिंदगी अपनी चला ही नहीं पाओगे। पति पत्नी का जीवन तो सामंजस्य में पलता है। एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करना शुरू करो, अपने ईगो को उतार करके एक तरफ रखो। कभी तुम इसकी सुनो और कभी तुम उसकी सुनो, एक दूसरे के पूरक और प्रेरक बन करके जियोगे तो तुम्हारे जीवन में ये जो खींचातानी है वो खत्म हो जाएगी। उनने अपने तरीके से उन लोगों को मोटिवेट किया और कहा, देखो इस तरीके से दोनों का जीवन नीरस होने वाला है, कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है, कुछ भी हाथ में नहीं आएगा। अगर कुछ पाना चाहते हो तो थोड़ा तालमेल बिठा करके चलो, जीवन में सब कुछ हासिल हो जाएगा। अंदर से तो दोनों पीड़ित थे। अहंकार की एक बड़ी दश, विचित्र दशा होती है। अहंकारी अहंकार करता है लेकिन अंदर से मानता है कि ये गलत गलत है, पर पहल कौन करे? बीच में एक पहल करने वाला मिल गया। दोनों ने अपनी सोच को बदली और जो बात बात में टकराने की प्रवृत्ति बना ली थी उसे थोड़ा सा अंतर कर दिया। अब कॉम्प्रोमाइज़ की स्थिति में आने लगे तो कभी एक कॉम्प्रोमाइज़ करे तो कभी दूसरा कॉम्प्रोमाइज़ करे, गाड़ी अच्छे से चल रही है। अगर ऐसा नहीं होता तो आज जो हो रहे हैं वो इसी कारण हो रहे हैं। ज्यादातर मामले ऐसे ही हैं जिनका कोई सिर पैर नहीं, केवल थोड़ी सी समझ की कमी। संत कहते हैं टकराव को टालना चाहिए, कहीं भी हो हमें समझौतावादी दृष्टिकोण रखना चाहिए। और अगर मनुष्य की सोच थोड़ी सकारात्मक होगी तो वो कभी टक्कर टकराव की बात ही नहीं करेगा। जैन दर्शन का अनेकांत हमें उसी टकराव को टालने की बात करता है। वो कहता है भैया अपनी बात पर अड़ोगे तो हमेशा टक्कर होगी, अपनी बात पर अड़ो मत, सामने वाले की बात को भी ध्यान में रखो।
अड़ना यानी एकांत को अपनाना और सामने वाले की बात को मानना यानी समझौता को अपनाना, अनेकांत को मानना। टक्कर कब होता है? जब मैंने जो कह दिया वही भी। सामने वाले ने कहा हाँ ठीक है, तुम भी। ही और भी में कितना अंतर है? हमारे गुरुदेव लिखते ही से भी की ओर ही बढ़े सभी हम लोग, छह के आगे तीन हो, विश्व शांति का योग। छह और तीन दोनों अंकों को अपने सामने देखिए। छः तीन को गले लगाने के लिए तत्पर है, तीन छः से लिपटने के लिए तत्पर है। दोनों एक दूसरे का स्वागत कर रहे हैं। ये तिरसठ का संबंध है। लेकिन इसको उलट दो तो छत्तीस होता है। छत्तीस का क्या होता है? आंकड़ा। छः तीन और छः तीन छः की तरफ़ पीठ दिखा रहा है और छः तीन को पीठ दिखा रहा है। एक दूसरे की सुनने को कोई राज़ी नहीं, वहाँ छत्तीस का आंकड़ा होगा और जहाँ एक दूसरे का सत्कार होगा, वहाँ तिरसठ का संबंध होगा। तुम क्या कर रहे हो? छत्तीस का आंकड़ा या तिरसठ का संबंध? करना कुछ नहीं है, थोड़ा सा पलटी देना है, केवल मुँह बदलना है। मतलब थोड़ी सी सोच बदल जाए तो जहाँ झगड़ा है वहाँ शांति हो जाए, जहाँ टकराव है वहाँ समझौता हो जाए। सारा खेल तो सोच का ही है। थोड़ी सी सोच व्यापक हो। कभी-कभी बहुत टकरावपूर्ण स्थिति बन जाती है। एक प्रशासनिक अधिकारी ने अपना एक अनुभव मुझसे शेयर किया। बोला, महाराज जी, कभी-कभी सांप्रदायिक टकराव जब उत्पन्न होते हैं, लॉ एंड ऑर्डर का मामला सामने आ जाता है, तो हम लोगों के सामने उस समय बड़ी विषम स्थिति होती है कि कैसे हम इस परिस्थिति को कंट्रोल करें। कई प्रकार का मॉब होता है। तो बोले उस समय हम लोगों को अपने विवेक के अनुरूप काम करना पड़ता है और किसी तरीके से दोनों पक्षों के प्रमुख लोगों को बुलाते हैं, बिठाते हैं, समझाते हैं तो मामला ठीक हो जाता है। और समझ में आ गया तो ठीक, अगर समझ में नहीं आया तो बवाल खड़ा होता है। और उनका कहना था उस घड़ी में हमको थोड़ी तटस्थता अपनानी पड़ती है और व्यापकता रखनी पड़ती है तो परिणाम निकलता है। तो मैंने उन्हें एक घटना सुनाई कि देखो एक योग्य प्रशासक कैसा होता है। महाराजा रंजीत सिंह के काल की बात है, पंजाब केसरी रंजीत सिंह।
उनके शासनकाल में मुसलमानों का एक जलूस निकला और जलूस में ताजिए निकले थे। ताजिया कुछ ऊँचा था। जिस रास्ते से जलूस निकलता था उस रास्ते में एक पीपल का पेला, पेड़ पड़ा। ताजिए की ऊंचाई इतनी कि पीपल की दाल से टकराए। अगर आगे बढ़ते हैं तो ताजिया टकराता है, ताजिया छोटा नहीं हो सकता और पीपल का पेड़ काटा नहीं जा सकता। वो एक मंदिर से लगा हुआ पेड़ था। दोनों समुदायों के बीच आपस में तनातनी हो गई। एक कह रहा है पेड़ काटो, एक कह रहा है ताजिया नीचे करो। दोनों कहीं भी एडजस्ट करने के लिए तैयार नहीं, कोई सुनने को राजी नहीं। स्थिति तनावपूर्ण हो गई, प्राय होती है। जब लोग अड़ जाते तो ऐसे ही होता है। महाराजा रंजीत सिंह को मालूम पड़ा, वो स्वयं आए। उनने देखा दोनों तरफ के लोग अस्त्र शस्त्र से लैस होकर के एकदम तने हुए, एक दूसरे से टकराने के लिए अड़े हुए। उन्होंने कहा ठीक, न पेड़ कटेगा न ताजिया झुकेगा, रथ रास्त जलूस यहीं से निकलेगा। न पेड़ कटेगा न ताजिया झुकेगा, जलूस यहीं से निकलेगा। ओम, जलूस यहीं से निकलेगा। सबको आश्चर्य क्या होगा। उनने कहा सब लोग दो दो सौ मीटर पीछे जाओ। दोनों पक्षों के लोगों को पीछे किया दो दो सौ मीटर। इधर से इधर से दोनों पक्ष के लोग जब पीछे चले गए, उनने मजदूर बुलवाए और सौ मजदूर बुलाकर करीब नौ इंच ताजिया टकरा रहा था, उनने जमीन खोद करके रोड को नीचे कर दिया, स्लोप दिला दिया, बोला निकाल लो और अपना काम हो गया। क्या हो गया? मार्ग निकल गया। मैं आपसे केवल इतना कहता हूं, मार्ग निकालने की कला सीखिए। जब भी टकराव की स्थिति आए, देखिए इसका रास्ता क्या है, सॉल्यूशन क्या है। टकराने में तो सिर्फ फोड़े हो गए और क्या होगा।
सॉल्यूशन ढूंढिए। सामने वाला यदि कोई बात कह रहा है तो उसकी बात कितनी सही, इसका विचार कीजिए। मैं ही सही हूं ऐसी बात मत रखिए। उसकी बात में भी तो दम हो सकती है, कदाचित उसकी बात गलत भी है और मैं सही हूं तो उस गलत बात की व्यक्ति को गलत कह करके हम उसे चोटिल करने की जगह उसे कन्विंस करके उसकी गलती का एहसास क्यों नहीं कराएं? कोई रास्ता निकालें। सीधे सीधे जो बात करते हैं वो बहुत बड़ा आघात करते हैं, और थोड़ी सी समझदारी के साथ जो अपना काम करते हैं उनकी स्थिति कुछ और हो जाती है। तो अपने जीवन में हमेशा ऐसे टकराव को टालने का अभ्यास बनाना चाहिए। जहां ईगो आए हमें आपस में नहीं टकराना, सज्जनों के मध्य कभी टकराव नहीं करना। सज्जन में माता पिता है, उनसे कभी नहीं टकराना। टकराने का मतलब माँ बाप को सीधे सीधे जवाब दे देना, माँ बाप को चैलेंज कर देना, ये टक्कर ही तो है। कई लोग ऐसा भी कर देते हैं। नहीं, ये तुम्हारी समझदारी नहीं है। जिनने तुम्हें जन्म देकर इस योग्य बनाया उनके साथ तुम ये बात कर रहे हो, ये कतई नहीं। हालांकि माँ बाप को भी अपना जीवन व्यवहार ऐसा रखना चाहिए कि उनकी संतान को कभी लगे ही नहीं कि मेरे माता पिता मेरे अगेंस्ट है, उनको लगे कि मेरे माता पिता मेरे सबसे बड़े हितैषी हैं, मुझे सबसे ज़्यादा चाहते हैं। ये दोनों तरफ से होना चाहिए। लेकिन यदि कोई बात माता पिता ना कर दे तो उनके साथ टकराने की प्रवृत्ति अच्छी नहीं है। भाई भाई के मध्य टकराव नहीं होना चाहिए। हालांकि होता है, किसको लेकर होता है? थोड़ी सी संपत्ति को लेकर के होता है, आपसी कामकाज को लेकर के होता है, छोटी छोटी बातों को लेकर के होता है। थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करने की आदि बन जाए तो लोग काम हो जाए। चार भाई थे, संपत्ति अपराध थी, लेकिन एक छोटी सी संपत्ति के लेकर को लेकर के आपस में जबरदस्त टक्कर टकराव था। टकराव ये यहाँ तक पहुँच गया कि माँ की मृत्यु के बाद उसकी तेरहवीं की कार्ड में तीन भाइयों ने एक भाई का नाम भी नहीं लिखा। आप सोच लीजिए टकराव कितना बड़ा, जबकि चारों सुसंपन्न, कमी किसी के पास नहीं, झगड़ा किस बात का? एक प्रॉपर्टी को लेकर के आपस में टक्कर। वो प्रॉपर्टी आज से घटना बीस साल पुरानी है, छोटी सी प्रॉपर्टी थी। उस समय उस प्रॉपर्टी की कीमत एक करोड़ रुपए थी, लेकिन वो उसको लेकर के आपस में इतना लोगों में उलझाव कि दस बारह साल तो उनके केस मुकदमे होते होते हो गए।
केस मुकदमे होते होते हो गए। और स्थिति ऐसी हुई कि एक दिन भतीजे ने चाचा के ऊपर फरसी उठा लिया। ये तो गनीमत थी कि लोगों ने लपक करके बचा लिया, नहीं तो बहुत बड़ा खून खराबा हो सकता था। लेकिन इस घटना ने उन लोगों का चित्त फेरा। कभी-कभी बुरा भी अच्छा के लिए हो जाता है, बुरा भी अच्छे के लिए हो जाता है। भाइयों ने आपस में सोचा, भैया इस तरह से टकराने से क्या फ़ायदा होगा, हम लोग आपस में कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं और जो बोलो जैसा बोलो वैसा काम हो जाए। आपस में कॉम्प्रोमाइज़ किया, कुछ लोगों ने बीच बचाव किया और मामला सलट गया। अगर थोड़ी सी समझ होती, और क्या हुआ, समझाने के लिए कुछ नहीं करना पड़ा। छोटे भाइयों ने बड़े भाई से केवल इतना कह दिया, मैंने समझाया था उनको कि बड़ा भाई है, तुम लोग कहते हो कि हम लोगों के जीवन में जो कुछ भी है बड़े भाई का बहुत बड़ा योगदान है। बोले एक काम कर दो, बोल दो भैया आप बड़े भैया हो, आपका हम पर बड़ा उपकार है, आज हम लोग जो कुछ है उसमें आपकी बड़ी कृपा है, आपको जो फैसला करना है कर लो। जैसे ही एक कमरे में बैठ करके पहले तो सबने अपनी भड़ास निकाली, उसके बाद लास्ट में जब ऐसा कहा, सबके आंखों में आंसू की धार, सामने वाले का अहंकार चला गया, इनने भी अपना अहंकार छोड़ दिया, बड़े भाई के जिम्मे आ गया, टकराव समझौते में परिवर्तित हो गया और कह दिया आपको जो फैसला करना है कर लो। और वो फैसला वो हुआ जिसकी वो भी कल्पना नहीं कर सकते थे। बड़े भाई ने खुद, अब जिम्मेदारी खुद पर आ गई है, फैसला मुझे करना है। मामला कुछ नहीं था, मामला केवल ईगो का था, वो आड़े आ रहा था, उसने अटका रखा था, वो सारी दुविधाएं दे रहा था। उस ईगो को जहां हटा दिया, टकराव खत्म। तो भैया ऐसा टकराव पाल के क्या होगा। मैं एक स्थान पर था, देखिए टकराव कैसे होते हैं। समाज के दो व्यक्ति दोनों एक दूसरे के समधी, सगे समधी, बेटी बेटी और बेटा का संबंध हुआ, पर समाज के दो धड़ों के दोनों प्रमुख। हमारा प्रवास हुआ, लोगों ने कहा महाराज अगर ये दो एक हो जाए तो हमारी समाज बहुत आगे बढ़ जाए। महीने भर में हमें बात भी समझ में आ गई कि इनकी टक्कर मिटनी चाहिए, इनका टकराव मिटना चाहिए। संयोग कि दोनों को दोनों धार्मिक। अब वहां एक अध्यक्ष बनता तो दूसरा विपक्ष में रहता, ऐसा चलता। आपस में चुनाव भी इन्हीं दो गुटों के बीच होता था, और वही है भाजपा कांग्रेस चलता है। समाज में राजनीति होती है। संयोग है, एक के घर हमारा आहार हुआ।
आहार के उपरांत आकर के बैठा, छोड़ने आते जैसे छोड़ने आते। सबको अलग करने के बाद मैंने ऐसी चर्चा छेड़ी और जैसे ही उसके समधी का नाम लिया, बोले महाराज उसकी बात मत करो, महाराज उसकी बात मत करो, उसका नाम सुनते ही मुझे आग लग जाती, मेरे अंदर आग लग जाती। मैंने कहा भैया एक काम कर, आग कहाँ लगे दिखा दे, बड़ी सर्दी में थोड़ा ताप लूं, सर्दी बहुत है मैं ताप लूं। नहीं महाराज वो नहीं, वो नहीं कर सकता। मैंने कहा ठीक है भैया, इतना उद्वेलित मत हो। मैंने देखा अभी इसकी कसाई भड़की हुई है, अभी बोलने से कोई मतलब नहीं होगा। थोड़ी देर मैंने इधर उधर की बात की। बात करने के बाद मैंने उससे पूछा कि भाई आखिर बात क्या है, तुम इतने धर्मात्मा हो, दान पुण्य करते हो, धर्म की क्रियाएं करते हो, पूजा पाठ करते हो, गुरुजनों की भक्ति करते हो, उसके बाद मन में ऐसी कसाई लेकर कहाँ जाओगे? आखिर ऐसा क्यों, क्यों किया? महाराज उनने मेरा अपमान किया। क्या अपमान किया? तुम्हारा समधी है, तुम उनकी बेटी लेकर आए हो, क्या अपमान किया? बोला महाराज वही अपमान की बात तो मैं आपसे कह रहा हूं, भुला नहीं सकता। बोले क्या हुआ? जिस दिन हमारी शादी हुई थी, बेटे की शादी थी, उस दिन उसने हम लोगों को कंगले कह दिया, कंगला कह दिया। बोला महाराज ये तो ठीक है, शादी तय हो गई थी तो शादी करके आया, अगर थोड़ा कुछ होता तो हम संबंध ही तोड़ देते। किसने कहा कंगला? तुमसे कहा क्या? बोले नहीं, हमारे लोगों ने हमें बताया। बोले लोगों ने बताया, तुमने सुन लिया? कितने साल पुरानी बात है? बोला महाराज अट्ठारह साल हो गए, अट्ठारह साल से बातचीत नहीं, घर में बहू लेकर आया, बेटी उसकी लेकर आया, और आपस में बातचीत नहीं, तना तनी है। कंगले। हुआ क्या? पूछताछ करने के बाद मालूम किया, बोला ऐसा सर्दी में शादी थी और बारातियों में पहले तो बड़े मजाक चलते थे, दिसंबर के महीने में रात के बारह बजे लस्सी मंगाए और दिन भर परेशान कर रहे थे। आपस में लोगों ने बोला होगा कि भैया ये लोग कैसे हैं, तो और लोगों ने लोगों से जो कुछ भी कहा होगा उसको नमक मिर्च लगा करके ये कह दिया गया कि अगले ने ऐसा कहा, अगले ने ऐसा कहा, उसने उसको मान लिया, थोड़ा ठकरासी स्वभाव था, मान लिया, कोई जांच ना परख।
और गांठ बांध लिए। हमने बोला, भाई ये बात तुमने पकड़ के रख लिया, इतने साल से मन में एक बहम पाले हो और आपस में टकरा रहे हो, कभी तुमने ये जांचने की परखने की कोशिश की? क्या जांचना जी? ऐसे आदमी, हम ऐसे आदमी को लाइक नहीं करते। और महाराज तब से आज तक हमें समाज में कोई चुनौती देने वाला है तो वही है, लेकिन हम भी उसे कड़ी टक्कर देते हैं। हम बोले भाई टकराव से तो टकराव बढ़ेगा, इस टकराव को मिटाना चाहता हूँ मैं। महाराज आप परेशान हो जाओगे, कुछ नहीं मिटेगा। बोले ऐसा नहीं है, मैं अगर कोई ऑपरेशन अपने हाथ में लेता हूँ, कोई केस लेता हूँ तो ऑपरेशन करके ही छोड़ता हूँ। ठीक है तुमने कहा है, लेकिन ये चीज़ ठीक नहीं है। मैंने उसको थोड़ा समझाया आध्यात्मिक तरीके से, धर्म को समझता भी था, उसके परिणाम को शांत किया। आखिरी में बोला महाराज आप हमको तो कह रहे हो, पर ये मान करके चलिए वो हमसे दो कदम आगे ही है। मैंने उससे बातचीत की, दूसरे को बुलाया, बातचीत की, तो उसकी भी शुरुआत में वही प्रतिक्रिया थी। बात में बात, बात में बात, बात में बात, और कुछ नहीं, केवल एक इशू बना रखा था दोनों ने ईगो का। मैंने उसे समझा बुझा करके ठीक किया, मन उसका राजी हुआ, और राजी होने के बाद दोनों ने कहा महाराज अलग-अलग पहले बात की, और दोनों ने जब अपनी सम्मति दे दी तो मैंने दोनों को बुलाया, एक साथ मिलाया और कहा भैया आज से पहले जो भी तुम लोगों के बैर विरोध रहे उनको मेरे चरणों में छोड़ दो और आज से सही जीवन करना जीना शुरू कर दो, टकराव को टालो और सामंजस्य से रहना शुरू कर दो। दोनों ने मेरी बात को स्वीकारा, चरण छुआ, आंखों में आंसू, दोनों गले मिले और उस दिन दोनों परिवारों के मध्य जितनी खुशी हुई उससे ज़्यादा खुशी पूरी समाज में हुई कि आज हमारा समाज एक हो गया। और एक बात कही कि महाराज टकराव का परिणाम हमने खूब देखा, लेकिन आज पहली बार समझ में आया कि समझौते का आनंद क्या होता है। बंधुओं, मैं आप सबसे यही कहना चाहता हूँ, आपस में टकराव की आदत छोड़िए, जहाँ भी हो जैसा भी हो सामंजस्य बना करके चलने की कोशिश कीजिए। स्वजनों के साथ कभी टकराव मत करना, चाहे माँ-बाप हो, चाहे भाई भाई हो, चाहे पति पत्नी हो या देवरानी जिठानी हो, कोई हो, मुझे टकराव टालना है। और उसके लिए क्या करना है? अपने अहंकार को थोड़ा छोटा करना है, चीज़ों को इग्नोर करना सीखना है, थोड़ा सकारात्मक सोचना है और अपने मन में सहनशीलता बढ़ाना है। ये चारों बातें यदि हमने अपना ली तो फिर हम पर कभी किसी प्रकार का टकराव हावी हो ही नहीं सकता।
थोड़ा ईगो को कम कर दो, ठीक है, खत्म। आप देखिए बच्चों में लड़ाई होती है, होती है, जितनी लड़ाई बच्चों में होती उतने बड़ों में नहीं होती, लेकिन वो जितनी जल्दी लड़ते उतनी जल्दी एक भी हो जाते। क्यों? उनका ईगो स्ट्रांग नहीं होता। थोड़ी देर पहले लड़े हैं और थोड़ी देर बाद एक दूसरे के गले में हाथ डालकर खेलना भी शुरू कर दिए। उनका ईगो स्ट्रांग नहीं होता, और ईगो स्ट्रांग नहीं होता तो उनमें आपस में लड़ाई उतनी प्रबल नहीं होती। होती भी है तो तालमेल बन जाता। और बड़े बड़े लड़ते हैं तो उनको सुलझने में बहुत वक्त लगता है, क्योंकि उनका ईगो बड़ा स्ट्रांग होता है। ये ईगो को हम जितना नम्र कम करेंगे, हमारे जीवन में उतनी ही सहजता और समरसता घटित होगी। इसलिए अपने ईगो को हटाएं, चीज़ों को इग्नोर करना शुरू कर दे, नज़रअंदाज करना शुरू कर दे। ठीक है, कह दिया कह दिया, हर बात को लेकर के क्यों? कुछ लोग होते हैं जो छोटी-छोटी बात को पकड़ते हैं और तुरंत रिएक्ट करते हैं, और कुछ लोग होते हैं छोटी-मोटी बातों को इग्नोर कर देते हैं, बाद में ऐसा लगता है रिएक्ट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं, ठीक है देखेंगे देखेंगे देखेंगे। टाल दीजिए, टालना सीखिए। किसी ने कुछ गलत बात बोल भी दिया तो टाल दीजिए, किसी ने कोई गलत व्यवहार कह कर भी दिया तो टाल दीजिए। टालने में जो आनंद है टकराने में नहीं होगा, परिणाम भयानक होंगे। हर जगह टक्कर अच्छी बात नहीं है। सकारात्मक सोचिए, पॉजिटिवली लेकर के हम चलेंगे तो जीवन में एक अलग प्रकार की समरसता आएगी। और चौथी बात, सहन करना सीखिए। ये चारों बातें यदि जीवन में आएगी तो फिर किसी भी प्रकार का टकराव हमारे ऊपर हावी नहीं होगा। मंगल भावना करके आज मैं या आज विराम लूँगा। आज टकराव की बात है, कल ठ है, ठहराव कैसे लाना, जीवन में ठहराव कैसे लाना, उसकी चर्चा आपसे आगे करेंगे। आज यहीं पर विराम। सभी लोग मेरे साथ मंगल भावना दोहराएंगे। चार लाइनें। मंगल मंगल होए जगत में, सब मंगल में हो।
जगत में सब मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगल में हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
कहीं क्लेश का लेस रहे ना, दुख कहीं भी हो।
कहीं क्लेश का लेस रहे ना, दुख कहीं भी हो।
मन में चिंता भय न सतावे, रोग शोक नहीं हो।
मन में चिंता भय न सतावे, रोग शोक नहीं हो।
नहीं बैर अभिमान हो मन में, क्षोभ कभी नहीं हो।
नहीं बेर अभिमान हो मन में, क्षोभ कभी नहीं हो।
मैत्री प्रेम का भाव रहे नित मन मंगल में हो।
मैत्री प्रेम का भाव रहे नित मन मंगलमय होए।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय होए।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय होए।
जय बोलो परम पूजा आचार्य गुरु श्री विद्यासागर जी महाराज।
महाराज की जय।